वीडियो में जानेंगे 32 मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स और उसके मीनिंग्स जो आपके किसी भी Admission Test के दौरान या फिर Interview या पेरेंट इंटरैक्शन के समय आपको सुनने को मिलेंगे। नंबर वन, एनरोलमेंट। जब किसी स्कूल में या इंस्टीट्यूट में बच्चे का ऑफिशियली एडमिशन हो जाता है तो उसे एनरोलमेंट कहते हैं। एप्लीकेशन या रजिस्ट्रेशन फॉर्म, किसी भी इंस्टीट्यूट में जब आप अप्लाई करते हैं तो आपसे एक फॉर्म फिलअप करने को कहा जाता है जिसमें स्टूडेंट की एकेडमिक डिटेल्स, उनकी पर्सनल डिटेल्स, उनके माता-पिता की डिटेल्स संबंधित जानकारी ली जाती है। इसके भरने के बाद ही एडमिशन से रिलेटेड आगे की प्रक्रिया शुरू होती है। स्टूडेंट से इंस्टीट्यूट द्वारा कुछ सवाल जवाब किए जाते हैं जिससे उनको ये असेस करने में मदद मिले कि उस स्टूडेंट का उस स्कूल या इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया जाए या नहीं। Entrance Exam, ये रिटन टेस्ट होता है जिसमें बच्चे की नॉलेज और स्किल्स को टेस्ट किया जाता है। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट होता है, लिमिटेड टाइम में आपको उस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स सॉल्व करने होते हैं। ट्रांसक्रिप्ट, इसमें बच्चों की सारी एकेडमिक डिटेल्स, अब तक स्टूडेंट का क्या परफॉर्मेंस रहा है, पढ़ाई लिखाई से संबंधित उन्होंने अभी तक क्या-क्या अचीव किया है, इसके बारे में जानकारी दी होती है। रिकमेंडेशन, अगर किसी इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना है और इसमें सपोर्ट के लिए आप किसी प्रभावशाली इंसान का सिफारिश लेकर आते हैं तो उसे रिकमेंडेशन कहते हैं। मान लीजिए किसी स्कूल में बच्चे का एडमिशन नहीं हो पा रहा है, आप किसी मिनिस्टर से लेटर लिखवा के लाते हैं और प्रिंसिपल को दिखाते हैं कि भाई इसके एडमिशन लिया जाए, तो इस लेटर को रिकमेंडेशन कहेंगे। एक्सेप्टेंस, किसी भी स्टूडेंट का जब उस इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए हामी भर दी जाती है तो उसे कहते हैं एक्सेप्टेंस। रिजेक्शन, जिस इंस्टीट्यूट में स्टूडेंट ने अप्लाई किया था वहां पर उनका एडमिशन खारिज कर दिया जाता है, उनको एडमिशन लेने से मना कर दिया जाता है, तो उसे रिजेक्शन कहते हैं। मान लीजिए उन्होंने टेस्ट दिया था, वो टेस्ट में पास नहीं किए तो उनका एडमिशन रिजेक्ट हो जाता है। लिस्ट, मान लीजिए कहीं पर आपने Admission Test दिया और जो एडमिशन क्राइटेरिया था उसमें आपका नाम नहीं आया, लेकिन आपका नाम वेट लिस्ट में है। इसका मतलब होता है कि अगर जिन स्टूडेंट को चुना गया है एडमिशन के लिए, बाय चांस वो एडमिशन नहीं लेते हैं और वो सीट खाली रह जाती है, तब आपको एडमिशन के लिए बुलाया जाएगा। ट्यूशन फी, किसी भी इंस्टीट्यूट में जब आप एडमिशन लेते, कहीं पर भी आप एडमिशन लेते हैं, आप पढ़ाई करते हैं, तो वहाँ पर उस स्किल को सीखने के लिए या फिर पढ़ाई करने के लिए आपको फीस देनी होती है, इसे ट्यूशन फी कहते हैं। स्कॉलरशिप, कहीं पर भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं, स्कूल या कॉलेज या किसी भी इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, वहाँ की फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन आपका एकेडमिक परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा अच्छा है या फिर आपने जो Entrance Test दिया उसमें आपने बहुत आउटस्टैंडिंग, बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है, तो स्कूल या कॉलेज के द्वारा स्कॉलरशिप दी जाती है, जिसमें जो ट्यूशन फ़ी है या फिर स्कूल के एडमिशन की जो फ़ीस है उसमें रियायत दी जाती है, रिबेट दिया जाता है या फिर उनकी सारी पढ़ाई फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है। फाइनेंशियल एड, किसी भी स्कूल या कॉलेज इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने के लिए अगर आपको लग रहा है कि फ़ीस बहुत ज़्यादा है तो आप किसी थर्ड पार्टी से लोन लेते हैं तो वो कहा जाता है फाइनेंशियल एड। डेडलाइन, इसमें आपको एडमिशन की जो डेट दी जाती है उस डेट के अंदर अंदर आपको एडमिशन रिलेटेड सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होती है, चाहे वो फीस को सबमिट करने की हो या फिर डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करने की हो। इस फाइनल डेट के बाद आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाता है। ओरिएंटेशन, स्कूल या कॉलेज में नए बच्चे जिनका एडमिशन लिया जाता है उनकी पढ़ाई शुरू होने से पहले एक दिन रखा जाता है जिसमें बच्चे या फिर बच्चे के साथ साथ पेरेंट्स को बुलाया जाता है और इसमें स्कूल में क्या फिलॉसफी है, किस तरीके से वो पढ़ाई करवाएंगे, कोर्स में बच्चे ने एडमिशन लिया है वो किस तरीके से उनका पढ़ाई का करिकुलम है, सिलेबस है, क्या तरीका है पढ़ाने का, ये सब डिस्कस किया जाता है जिससे पेरेंट्स और बच्चों को आइडिया लग जाए। कैंपस टूर, जब हम कहीं नए स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एक बार मन में इच्छा होती है कि स्कूल को अंदर से देख लिया जाए कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है या अंदर से उसका माहौल क्या है। तो जनरली पेरेंट्स को स्कूल अथॉरिटी के द्वारा उस कॉलेज या फिर स्कूल का एक विज़िट दिया जाता है, साथ-साथ ले जाके सब चीज़ें दिखाई जाती है कि यहाँ पर क्लासरूम है, यहाँ पर बाथरूम है, यहाँ पर लैब एसेट्रा, यहाँ पर लैब है, ये प्ले एरिया है। तो इस प्रोसेस को कैंपस टूर कहा जाता है। क्लास शेड्यूल, कौन सा सब्जेक्ट किस टाइम पर पढ़ाया जाएगा इसकी डिटेल क्लास शेड्यूल कहलाता है। प्रिपरेशन, किसी भी टेस्ट या एग्जाम की तैयारी को प्रिपरेशन कहते हैं। इनविजिलेटर, जब भी कोई एग्जाम चल रहा होता है तो कोई इंसान ये अश्योर करने के लिए कि बच्चे चीटिंग ना कर रहे हो, वो उसकी, वो उनकी निगरानी रखते हैं, उस पर्सन को इनविजिलेटर कहा जाता है। स्कोर का मतलब होता है मार्क्स, मतलब जिस भी क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर रहे हैं उसको आंसर सही करने पर कितने मार्क्स दिए जाएंगे वो स्कोर है। टाइम मैनेजमेंट, जब आपको कोई Admission Test का पेपर दिया जाता है तो आपको एक स्पेसिफिक, एक निश्चित टाइम पर उस पेपर को कंप्लीट करना होता है। मान लीजिए तीन सब्जेक्ट एग्जाम में आने वाले हैं और आपको ढाई घंटे का समय दिया गया है और हर सब्जेक्ट में आपको पास करना ज़रूरी है, तो आपके तो एग्ज़ाम पास करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपना टाइम मैनेज करें, ये ढाई घंटे को इस तरह से डिवाइड करें जिससे आप हर सब्जेक्ट के सवालों को ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर पाएँ। पासिंग स्कोर, किसी भी Admission Test का जो फुल मार्क्स होता है उसे अचीव करना तो पॉसिबल नहीं, तो इंस्टीट्यूट के द्वारा ये तय किया जाता है कि कितना कम से कम मार्क्स बच्चे लाएं जिससे उनको Admission Test के लिए क्वालिफाई किया जाए, उनका एडमिशन लिया जाए। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वो होते हैं जिसमें एक सवाल लिखा होता है और चार ऑप्शन दिए जाते हैं जिसमें से एक करेक्ट आंसर होता है। बच्चों को करेक्ट आंसर कौन सा है वो टिक करना होता है। सेक्शनल कट ऑफ, मान लीजिए Entrance Test में तीन सब्जेक्ट है, English, Maths और साइंस। तीनों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आपको ढाई घंटे में अटेम्प्ट करना है। मान लीजिए English, Maths और साइंस फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स का है, लेकिन आपको एग्ज़ाम को ओवरऑल क्लियर करने के लिए English, Maths और साइंस में अलग अलग आपको पास करना ज़रूरी है। यानी कि जो फुल मार्क्स है, मान लीजिए 50 मार्क्स है English का, उसमें आपको कुछ मिनिमम स्कोर तय किया जाता है स्कूल द्वारा या जो भी इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा। मान लीजिए 50 में कम से कम आपको 30 मार्क्स लाना है जिससे आप क्वालिफाई कर पाएंगे, और आपको हर सब्जेक्ट में 30-30 मिनिमम मार्क्स लाना है, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। मान लीजिए आपने Maths में 50 में 50 ले आए, लेकिन English में आपके 10 मार्क्स हो गए, तो आप Admission Test क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। एंट्रेंस फी, Entrance Exam देने के लिए आपको कुछ फीस देनी होती है, उसे कहते हैं एंट्रेंस फी। एडमिट कार्ड, एग्ज़ाम का फॉर्म भरने के बाद एडमिट कार्ड दिया जाता है, जिसके आधार पर आपको Admission Test देने के लिए परमिशन दी जाती है। पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट या पेरेंटल सपोर्ट, कि बच्चे के पढ़ाई लिखाई में या फिर जो भी एक्टिविटी स्कूल में कराई जाएगी उसे पूरा करने में आप किस तरह से बच्चों की मदद करते हैं या कितना इन्वॉल्वमेंट, कितना सहयोग आपका रहेगा। पेरेंट टीचर इंटरेक्शन, इसमें बच्चे के स्कूल या कॉलेज में एडमिशन से पहले बच्चे के माता-पिता को बुलाया जाता है और उनसे बात की जाती है, जिसमें स्कूल वाले बच्चे का पारिवारिक माहौल को समझने की कोशिश करते हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं कि पेरेंट्स बच्चे की पढ़ाई लिखाई को कित-, लेकर कितना सिंसियर हैं, किस तरह से जागरूक हैं। साथ ही स्कूल की जो फिलॉसफी है, जो जिस तरीके से वो स्कूल में पढ़ाने वाले हैं, इसकी भी जानकारी पेरेंट्स को दी जाती है। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, स्कूल या कॉलेज में पढ़ाई लिखाई के अलावा जो बहुत सारी अलग-अलग एक्टिविटीज़ होती है, जैसे डांस, म्यूज़िक, स्पोर्ट्स, ये सारी चीज़ें एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ कहलाती है। कम्युनिकेशन चैनल, इसका मतलब है स्कूल, कॉलेज या जो भी इंस्टीट्यूट है, समय-समय पर जो ज़रूरी जानकारी है वो पेरेंट्स को किस तरीके से देती है, जैसे ईमेल्स के द्वारा, न्यूज़ लेटर्स या फिर एसएमएस के द्वारा, व्हाट्सएप के द्वारा कौन-कौन सा प्लेटफॉर्म वो यूज़ करती हैं जिसमें जो समय-समय पर Education या फिर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी या फिर कोई और कोई एक्टिविटीज़ हो रही हैं स्कूल में या फिर बच्चों से रिलेटेड, उसकी जानकारी माता-पिता को देते हैं। स्कूल पॉलिसीज़ यानी कि स्कूल के नियम कानून जो उसमें पढ़ने वाले हर बच्चे और स्टाफ और टीचर्स को फॉलो करना पड़ता है, जो, जो स्कूल के स्मूथ फंक्शनिंग के लिए ज़रूरी है। लर्निंग एनवायरनमेंट यानी कि स्कूल का ओवरऑल पढ़ाई लिखाई का माहौल कैसा है। एडमिशन क्राइटेरिया, किसी भी स्कूल, कॉलेज या इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, उनका एकेडमिक रिकॉर्ड कैसा होना चाहिए, उनके मार्क्स पहले पिछले क्लास में कितने आने चाहिए, Entrance Test में पासिंग स्कोर क्या होना चाहिए या कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरी हैं, ये सारी चीज़ों के आधार पर ये फिक्स किया जाता है कि स्टूडेंट का एडमिशन लिया जाए या नहीं। Thank you so much for watching this video.